कहता है straight wire diameter 0.1 metre carry current 1 ampere. अगर एक स्ट्रेट वायर है, चलो ये एक स्ट्रेट वायर है जिसमें डायमीटर है इसका, कुछ स्ट्रेट वायर है और इसकी डायमीटर है कुछ, ये वाली जो डायमीटर है वो 0.5 मिलीमीटर है, क्लियर है। और इसमें इस पूरे इस पूरे वायर में जो करंट फ्लो हो रही है, ठीक है, इसमें यूनिफॉर्मली करंट फ्लो हो रही है, व्हाट जो भी है वन एम्पियर है। कहता है अगर इस वायर को मैं एक मीटर एक मिलीमीटर वायर से डायमीटर से रिप्लेस कर दूं और करंट की वैल्यू सेम रखूं तो मैग्नेटिक फील्ड फार अवे, मतलब फार अवे मतलब दूर, दूर पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो कितना होगा। तो अगर मैं इस वायर को पॉइंट ठीक है पॉइंट फाइव मिलीमीटर था, अगर मैं इसको ठीक कर दिया वन मिलीमीटर कर दिया, चलो ये वन मिलीमीटर इसका डायमीटर कर दिया, ये पूरा डायमीटर वन मिलीमीटर है, तो लेकिन अभी भी इसमें करंट जो है, करंट वन एम्पियर ही फ्लो हो रहा है। तो फार अवे मतलब क्या होता है यार, यहाँ से अब यहाँ से ये जो वायर है देख रहे हो, ये वायर है, इससे फार अवे यहाँ पर आर डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू बी है, और ये जो वायर है इससे भी आर डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू हमें निकालना है। तो जब तुम एम्पियर्स लॉ लगाओगे यार, एम्पियर्स लॉ इस टाइप के क्वेश्चन में, तो क्या यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड पहले से कितना होगा। अगर कोई वायर है, हम सबको पढ़ पढ़ के आए हैं, कोई वायर है, कोई सिलेंड्रिकल पाइप है, ठीक है, होलो है, या कोई सिलेंड्रिकल सॉलिड पाइप है, ठीक है, या थिक सिलेंडर है जिसकी इनर और आउटर रेडियस अलग अलग है, ठीक है, ये अब इन सभी में अगर करंट की वैल्यू सेम है, करंट की वैल्यू सेम है, सब में करंट की वैल्यू सेम है, तो आर डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड सेम होता है, चेंज ही नहीं होता है। क्यों नहीं चेंज होता है भाई? क्योंकि अगर देखो एक वायर है ये, इसमें करंट आई फ्लो हो रही, तो आर डिस्टेंस पर अगर मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कैसे निकालते हैं, Ampere circuital law. Ampere circuital law क्या कहता है कि close integration B dot D L is equal to mu times current इसके अंदर, close integration B dot D L mu times. Amperian loop बनाएंगे यहाँ पर ना भाई, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड निकालना तो डेरिवेशन में क्या करते हैं, एम्पीरियन लूप बनाते हैं, क्लोज लूप बनाते हैं। अब जब कभी भी आर डिस्टेंस पे, यहाँ आर डिस्टेंस पे लूप बनाओगे, सभी में आर डिस्टेंस पे लूप बनाओगे ये लूप, तो सब में तो करंट की वैल्यू तो सेम आएगी ना भाई। आर डिस्टेंस पर अगर लूप बनाओगे तो करंट की वैल्यू तो सेम है, तो जब सब में करंट की वैल्यू सेम है तो मैग्नेटिक फील्ड तो सेम होगा ना। इंटीग्रेशन करोगे बी डॉट डी एल, पूरी का इंटीग्रेशन लेंथ का टू पाई आर और म्यू नॉट और टोटल करंट आई, तो मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा म्यू नॉट आई और टू पाई आर.
ठीक है, तो सभी में करंट की वैल्यू चेंज नहीं होगी, फार अवे डिस्टेंस पे सभी में सेम रहती है, क्योंकि एम्पियर लॉ से अंदर में थिक थीन होता रहे, अंदर में करंट की वैल्यू सेम रहेगी, दैट्स वाई करंट की वैल्यू चेंज नहीं होगी। दैट इज मतलब हम लोगों का ये डी ऑप्शन सही है, सेम एज अर्लियर।